हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों आज के वीडियो में हम 29 अक्टूबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी pdf डाउनलोड करनी है तो इसकी pdf आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में जीका वायरस का पहला मरीज कहां पर पाया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, कानपुर में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के किस स्थान को शामिल किया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, अयोध्या को। और दोस्तों उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के लास्ट 8 मंथ की अगर आपको pdf डाउनलोड करनी है तो उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से आप इस pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। इस pdf में हमने जनवरी से लेकर के अगस्त 2021 तक उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को विस्तार पूर्वक बताया है। और दोस्तों अगर आपको सितंबर महीने की उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की pdf डाउनलोड करनी है तो उसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से आप ये दोनों pdf डाउनलोड कर सकते हैं। और pdf डाउनलोड करने में अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय हरित अधिकरण एनजीटी ने कचरा प्रबंधन में विफलता को लेकर गाजियाबाद नगर निगम पर निम्न में से कितने करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, 1 करोड़ रुपए का। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट बल्ले का अनावरण कहाँ किया गया? तो इसका अनावरण किया गया है हैदराबाद में, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मूल की अनीता आनंद निम्न में से किस देश की नई रक्षा मंत्री बन गई हैं? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, कनाडा की। अगला क्वेश्चन है, एशिया में पहली बार कौन सा देश कंटेनर आधारित मोबाइल अस्पतालों का विकास करेगा जिन्हें स्वास्थ्य आपातकाल को संबोधित करने के लिए रेल या हवाई मार्ग से ले जाया जा सकता है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, भारत। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी ने हमारी आकाश गंगा के बाहर एक ग्रह खोजा है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, अमेरिका ने। और दोस्तों यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जो नासा है उसने एक ऐसा ग्रह खोजा है जो कि हमारी आकाश गंगा के बाहर है, क्योंकि अभी तक जो ग्रह खोजे गए हैं वो सारे हमारी आकाश गंगा के अंदर ही थे।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सलीम नंजुंदैया सुब्बाराव का निधन हो गया, उन्हें किस वर्ष राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार मिला? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए 2003। अगला क्वेश्चन है, विश्व व्यावसायिक चिकित्सा दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी 27 अक्टूबर को। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में गौतम बुद्ध नगर के जिलाधिकारी सुहास एलवाई को किस पुरस्कार के लिए नामित किया गया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी अर्जुन पुरस्कार के लिए। टोक्यो पैरालंपिक में मेडल जीतकर भारत का नाम रोशन करने वाले सुहास एलवाई का नाम अर्जुन अवार्ड के लिए नामित किया गया है। आईएएस सुहास एलवाई गौतम बुद्ध नगर के जिलाधिकारी भी हैं। सुहास एलवाई अर्जुन अवार्ड से सम्मानित होने वाले वह पहले ऐसे आईएएस अधिकारी बन जाएंगे जिन्हें यह सम्मान दिया जाएगा। 35 खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किए जाने के लिए चुना गया है। टोक्यो पैरालंपिक में सुहास एलवाई ने बैडमिंटन मुकाबले में सिल्वर मेडल जीता था। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि जो टोक्यो पैरालंपिक में मेडल जीता था जो गौतम बुद्ध नगर के जिलाधिकारी हैं सुहास एलवाई, तो इन्होंने जो है टोक्यो पैरालंपिक में सिल्वर मेडल जीता था। किस प्रतिस्पर्धा में जीता था? तो आपको ध्यान रखना है बैडमिंटन में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था। तो इन्हें जो है अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा और इनके साथ ही 35 खिलाड़ियों को, कुल मिलाकर के 35 खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड के लिए चुना गया है। और ये जो सुहास एलवाई हैं ये पहले ऐसे आईएएस अधिकारी बन जाएंगे जिन्हें यह सम्मान दिया जाएगा। तो इस वजह से आपको उनका नाम अच्छे से ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस जिले का नाम महर्षि वामदेव के नाम पर रखे जाने का प्रस्ताव शासन को भेजा गया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए बांदा का। बांदा सदर विधानसभा सीट से विधायक प्रकाश द्विवेदी ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र लिखा है। इसमें उन्होंने महर्षि वामदेव के नाम पर बांदा जिले का नाम बदलने की मांग की है। बांदा रामायण काल से ही गौतम ऋषि के पुत्र वामदेव की तपोस्थली रही है। और दोस्तों वेदों के अनुसार अगर देखा जाए तो सप्त ऋषियों में जो महर्षि वामदेव हैं उनका नाम भी आता है, जिसके आधार पर ज्ञात स्रोतों के अनुसार पूर्व में इस स्थान का नाम बामदा हुआ करता था और फिर बाद में भ्रम के चलते इसका नाम बांदा हो गया। तो आपको ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश का जो जिला है बांदा, उसके नाम बदलने की मांग की जा रही है और इसका नाम क्या रखे जाने की मांग की जा रही है, तो महर्षि वामदेव के नाम पर इसका नाम रखे जाने की मांग की जा रही है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आईपीएल की सबसे महंगी टीम कौन बन गई है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Lucknow franchise. IPL के इतिहास में लखनऊ की टीम सबसे महंगी फ्रेंचाइजी बन चुकी है। दुबई में सोमवार को हुए ऑक्शन यानी आईपीएल ऑक्शन 2021 के दौरान संजीव गोयनका के आरपीएसजी ग्रुप ने लखनऊ की टीम के लिए 7090 करोड़ की बोली लगाई। आरपीएसजी ग्रुप ने लखनऊ की फ्रेंचाइजी के लिए जितनी बड़ी राशि की बोली लगाई है वह राशि आईपीएल में खेल रही पिछली 8 टीमों की कुल राशि से भी ज्यादा है। आईपीएल में हिस्सा ले रही 8 टीमों की शुरुआती कीमत 5425 करोड़ रुपए है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि आईपीएल के इतिहास में जो लखनऊ की टीम है वो सबसे महंगी टीम बन चुकी है। इसके लिए जो बोली लगाई गई है 2021 में वो कितनी लगाई गई है, तो आपको ध्यान रखना है 7090 करोड़ रुपए की बोली लगाई गई है। और ये जो बोली है वो किसने लगाई है तो वो भी आपको ध्यान रखना है। तो संजीव गोयनका के आरपीएसजी ग्रुप ने लखनऊ की टीम के लिए ये बोली लगाई है। तो आपको ध्यान रखना है कि आईपीएल के इतिहास में कौन सी टीम सबसे महंगी टीम बन चुकी है, तो आपको ध्यान रखना है लखनऊ की फ्रेंचाइजी टीम। अगला क्वेश्चन है, नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने किसानों की सहायता के लिए निम्न में से किस योजना को शुरू कर दिया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, कृषि उड़ान 2.0। हाल ही में केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ने हवाई मार्ग से कृषि उपज की आवाजाही को सुविधाजनक बनाने के लिए कृषि उड़ान 2.0 की शुरुआत की है। इसका उद्देश्य कृषि उपज और हवाई परिवहन के बेहतर एकीकरण एवं अनुकूलन के माध्यम से उत्पादों का उचित मूल्य प्राप्त करने तथा विभिन्न व गतिशील परिस्थितियों में कृषि मूल्य श्रृंखला में स्थिरता व लचीलापन लाने में योगदान देना है। कृषि उड़ान 2.0 पहाड़ी क्षेत्रों, पूर्वोत्तर राज्यों और आदिवासी क्षेत्रों में खराब होने वाले खाद्य उत्पादों के परिवहन पर ध्यान केंद्रित करेगा। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो योजना है कृषि उड़ान 2.0, इसे किस मंत्रालय ने शुरू किया है? तो इसे शुरू किया है केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय के द्वारा। और इस योजना का उद्देश्य क्या है? तो आपको ध्यान रखना है इसका उद्देश्य कृषि उपज और हवाई परिवहन को बेहतर करना इसका उद्देश्य है, क्योंकि जो पहाड़ी क्षेत्र हैं, पूर्वोत्तर राज्य हैं और जो आदिवासी क्षेत्र हैं, वहां पर परिवहन की सुविधा ना होने की वजह से वहां पर जो खाद्य उत्पाद हैं वो काफी ज्यादा खराब हो जाया करते थे। तो इसी को लेकर के इस योजना को शुरू किया गया है और ये जो योजना है वो इन्हीं क्षेत्रों पर ज्यादा ध्यान केंद्रित करेगी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार समिति ने मिताली राज, नीरज चोपड़ा सहित कितने खिलाड़ियों को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 के लिए नामित किया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, 11 खिलाड़ियों को।
राष्ट्रीय खेल पुरस्कार समिति ने मिताली राज, नीरज चोपड़ा सहित 11 खिलाड़ियों को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 के लिए नामित किया है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड देश का सबसे बड़ा खेल सम्मान है। यह पुरस्कार पहली बार उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में दिया गया था। तब इसका नाम देश के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के नाम पर रखा गया था। इस अवार्ड की स्थापना का मुख्य उद्देश्य खेल के क्षेत्र में सराहना और जागरूकता फैलाना है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि देश के 11 खिलाड़ियों को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया जाएगा। अब ये 11 खिलाड़ी कौन-कौन से हैं तो इनके नाम भी आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं। तो पहले खिलाड़ी हैं नीरज चोपड़ा, जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता था और ये जो नीरज चोपड़ा हैं ये ट्रैक एंड फील्ड में ओलंपिक में मेडल जीतने वाले पहले खिलाड़ी बने थे, तो इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। दूसरे खिलाड़ी हैं पहलवान रवि दहिया, इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीता था और ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीतने वाले इस स्पर्धा में ये देश के दूसरे पहलवान थे जिन्होंने ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीता है। अगले खिलाड़ी हैं भारतीय हॉकी टीम के गोलकीपर श्रीजेश, इन्हें भी खेल रत्न अवार्ड दिया जाएगा। इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम को कांस्य पदक जिताने में अहम भूमिका अदा की थी। अगले खिलाड़ी हैं भारतीय स्टार बॉक्सर लवलीना बोरगोहेन, इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीता था और वो भारत की महज तीसरी बॉक्सर हैं जिन्होंने ओलंपिक मेडल अपने नाम किया है। अगले खिलाड़ी हैं भारत के दिग्गज फुटबॉलर सुनील छेत्री, इन्हें भी मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा और इन्होंने अभी हाल ही में इंटरनेशनल गोल की संख्या के मामले में पेले को पीछे छोड़ दिया है। और जो सुनील छेत्री हैं इन्होंने 125 मैचों में 80 गोल दागे हैं, तो इस वजह से जो है इन्हें भी मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। अगले खिलाड़ी हैं भारत की दिग्गज क्रिकेटर मिताली राज, इनको भी इस अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा और इनके नाम भी कई रिकॉर्ड हैं, जैसे इन्होंने वनडे फॉर्मेट में सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं और 2 दशक तक क्रिकेट खेलने वाली ये इकलौती महिला क्रिकेटर भी हैं जिन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट में 10,000 से ज़्यादा रन बनाए हैं। साथ ही टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे पहले 2000 रन बनाने का रिकॉर्ड भी मिताली राज के नाम पर है, तो इसलिए इन्हें भी इस अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। अगले जो 5 खिलाड़ी हैं वो पैरा ओलंपिक में पदक जीतने वाले खिलाड़ी हैं, तो उनमें से कौन-कौन से हैं तो आपको ध्यान रखना है प्रमोद भगत, कृष्णा नागर, अवनी लेखरा, मनीष नरवाल और सुमित अंतिल। तो ये 5 खिलाड़ी हैं जिन्होंने टोक्यो पैरालंपिक में पदक जीते थे। तो ये वो 11 खिलाड़ी हैं जिन्हें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2021 से सम्मानित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा हरित हाइड्रोजन संयंत्र किसने बनाया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, गेल ने।
गेल इंडिया लिमिटेड ने भारत का सबसे बड़ा हरित हाइड्रोजन संयंत्र स्थापित करने की घोषणा की है, जो कि कार्बन मुक्त ईंधन के साथ अपने प्राकृतिक गैस व्यवसाय को पूरक बनाने के लिए कार्य करेगी। गेल कंपनी 10 मेगावाट इलेक्ट्रोलाइजर बनाने पर हाल ही में विचार कर रही है, जो कि रोजाना 4.5 टन हरित हाइड्रोजन पैदा करने में सक्षम होगा। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि गेल इंडिया लिमिटेड ने भारत का सबसे बड़ा हरित हाइड्रोजन संयंत्र स्थापित करने की घोषणा की है। अब यहाँ पर अगर गेल कंपनी की बात की जाए तो गेल का मुख्यालय कहाँ पर है? तो नई दिल्ली में गेल का मुख्यालय है। और गेल कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला radio over internet protocol system का उद्घाटन कहाँ किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, कोलकाता में। कोलकाता शहर में भारत का पहला radio over internet protocol system का उद्घाटन किया गया। यह radio over internet protocol system Kolkata के श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट पर स्थापित किया गया है, जिसका उद्घाटन एसपीएम यानी श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट के अध्यक्ष विनीत कुमार ने 25 अक्टूबर को किया। संचार समाधान के लिए स्थापित किए गए इस radio over internet protocol system Kolkata, Hooghly point Haldia और सागर पायलट स्टेशन के बेस स्टेशनों को कवरेज प्रदान करेगी। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि कोलकाता शहर में भारत का पहला radio over internet protocol system का उद्घाटन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना का 75वां इन्फेंट्री दिवस कब मनाया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, 27 अक्टूबर को। भारतीय सेना ने 27 अक्टूबर को इन्फेंट्री डे मनाने की घोषणा की, जो कि इस वर्ष सेना का 75वां इन्फेंट्री दिवस है। अब दोस्तों ये जो इन्फेंट्री डे है इसे स्वतंत्र भारत की पहली सैन्य घटना की याद में मनाया जाता है, जिसमें 1947 में कश्मीर घाटी में पाकिस्तानी सेना और लश्कर आक्रमणकारियों पर भारतीय सेना भारी पड़ी थी। इन्फेंट्री सेना की सबसे बड़ी लड़ाकू शाखा है, जिसे युद्ध की रानी के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि भारतीय सेना का जो इन्फेंट्री डे है ये कब मनाया जाता है, तो 27 अक्टूबर को ये मनाया जाता है और इस वर्ष ये 75वां इन्फेंट्री दिवस है। अगला क्वेश्चन है, भारत ने हाल ही में अग्नि 5 मिसाइल का सफल परीक्षण किया। यह मिसाइल कितनी दूर तक अपना लक्ष्य भेद सकती है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, 5000 किलोमीटर दूर तक। भारतीय सेना ने 27 अक्टूबर 2021 को सतह से सतह वार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि 5 का सफल परीक्षण किया। इस मिसाइल का परीक्षण कहां पर किया गया है तो आपको ध्यान रखना है ओडिशा के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से इसे लॉन्च किया गया। अग्नि 5 मिसाइल की रेंज कितनी है तो 5000 किलोमीटर इसकी रेंज है।
अग्नि फाइव मिसाइल को जो है डीआरडीओ और भारत डायनेमिक्स लिमिटेड द्वारा विकसित किया गया है और इसका वजन कितना है तो करीब पचास हजार किलोग्राम इस मिसाइल का वजन है। और इस मिसाइल की लंबाई कितनी है तो एक दशमलव सात पाँच मीटर इसकी लंबाई है, जिसका व्यास है दो मीटर। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि भारतीय सेना ने सत्ताईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को सतह से सतह वार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि फाइव का सफल परीक्षण किया है। और कहां से किया गया है तो ओडिशा के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से। और इसकी रेंज आपको अच्छे से ध्यान रखनी है, ये पाँच हज़ार किलोमीटर तक मार कर सकती है। और दोस्तों यहाँ पर जो डीआरडीओ है, डीआरडीओ का फुल फॉर्म क्या होता है तो defence research and development organisation DRDO का फुल फॉर्म होता है। और डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी तो उन्नीस सौ अट्ठावन में डीआरडीओ की स्थापना हुई थी। और डीआरडीओ का मुख्यालय कहां पर है तो नई दिल्ली में डीआरडीओ का मुख्यालय है। अगला क्वेश्चन है, किसने जर्मन बुक ट्रेड दो हज़ार इक्कीस का शांति पुरस्कार जीता? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, तिस्तिसी डेगा रेम्बगा। जाम्बिया देश की लेखिका एवं फिल्म निर्माता तिस्तिसी डेगारेम्बगा को जर्मन बुक ट्रेड दो हज़ार इक्कीस का शांति पुरस्कार दिया। अब इन्हें ये पुरस्कार क्यों दिया गया है तो इन्हें ये पुरस्कार जो है देश और दुनिया भर में हिंसा के कार्य पर एक नए ज्ञानोदय के लिए दिया गया है। अब इन्हें ये जो अवार्ड दिया गया है वो किसके द्वारा दिया गया है तो आपको ध्यान रखना है वॉर्सन वेरियन डैश ड्यूसेन बुक हैंडल्स जर्मन पुस्तक प्रकाशक और पुस्तक विक्रेता संघ द्वारा इस अवार्ड को दिया गया है। अब दोस्तों ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों है क्योंकि डेगारेम्बगा जर्मन शांति पुरस्कार जीतने वाली पहली अश्वेत महिला है, इस वजह से ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। और इसके साथ ही उन्होंने जो है दो हज़ार इक्कीस का पेन प्रिंटर पुरस्कार भी जीता था, तो इसे भी आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये थे उनतीस अक्टूबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो यह है कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। हाल ही में किस देश की सेना ने देश के प्रधानमंत्री एवं अंतरिम सरकार के मंत्रियों को गिरफ्तार कर सरकार को भंग कर आपातकाल लगा दिया है? इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर ए था, सूडान। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे हर रोज कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग उसका आंसर जरूर किया करो। तो यह है आज का क्वेश्चन। हाल ही में जारी फीफा रैंकिंग दो हज़ार इक्कीस में भारत किस स्थान पर रहा? ऑप्शन नंबर ए है चौरानवे स्थान पर, बी है एक सौ इक्कीसवें स्थान पर, सी है एक सौ छहवें स्थान पर और डी है एक सौ बारहवें स्थान पर। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.